बहुत ही बड़ा सवाल खड़ा हो रहा है बच्चन परिवार पर, क्योंकि बच्चन परिवार की चुप्पी घर की ही बहू की इज्जत उछलने पर सवाल खड़े कर रही है। जिस तरह से aishwarya rai bachchan को टारगेट पर लेकर उन्हें बारंबार इंसल्ट किया है rahul gandhi ने, आखिर क्यों बच्चन परिवार है चुप? क्यों आखिर अमिताभ और जया की जुबान पर ताला लगा हुआ है? aishwarya rai bachchan को एक दफा नहीं तीन तीन बार rahul gandhi ने किया है एम्बेरस। पहले तो नाचने वाली कह दिया rahul gandhi को, फिर कहा कि उनके नाम पर बेवकूफ बनाया जा रहा है लोगों को, और तीसरी बार कहा कि ऐश्वर्या rammandir के उद्घाटन पर उद्योगपति के बीच शामिल थी, जो सरासर गलत खबर थी, ऐश्वर्या मौजूद नहीं थी। तो राहुल ने तीन तीन बार जब ऐश्वर्या को निशाने पर लेकर अपने भाषण को वायरल कराने की कोशिश की, अपने भाषण में ऐश्वर्या के नाम को लेकर विवाद खड़े किए, इससे बच्चन परिवार वाकिफ होकर भी क्यों चुप है? क्यों बच्चन परिवार ने साइलेंस बनाकर रखा है? ऐश्वर्या को बेइज्जत होता देख क्यों अमिताभ और जया का खून नहीं खौला है? लोगों को भी हैरानी हो रही है। सवाल ये है कहीं इसके पीछे का कारण ये तो नहीं क्योंकि वो jaya bachchan एंटी पार्टी से ताल्लुकात रखती है, क्योंकि सपा से जुड़ी हुई jaya bachchan ने इंडिया के साथ अलायंस करने को लेकर साझेदारी में हिस्सा खुद को बनाया है। जी हाँ, बच्चन परिवार की इस चुप्पू को, चुप्पी को राजनीतिक भी माना जा रहा है। कहीं ना कहीं अमिताभ की भी चुप्पी jaya bachchan के साथ लोगों को खटक रही है। घर की बहू को लेकर इस तरह की चुप्पी बर्दाश्त नहीं हो रही है। इस रिपोर्ट में इतना ही। तमाम खबरों के लिए देखते रहे next9life। नमस्कार।